मुजफ्फरपुर की रहने वाली जाह्नवी ने मिस टीन इंडिया 2022 में एक बार फिर अपना परचम लहराया है। देख सकते हैं ये वही जाह्नवी है जो कि बहुत पहले बहुत सारा खिताब पा चुकी है, बहुत सारे अवार्ड से नवाजा जा चुका है इनको और ये मुजफ्फरपुर की रहने वाली है। एक बार फिर बिहार में अपना नाम जो है काफ़ी ज़्यादा वायरल कर रही है और नाम बना रही है बिहार में। बहुत बहुत बधाई हो आपको।
नमस्कार, धन्यवाद। मेरा नाम जाह्नवी है, मैं 16 साल की हूँ और आज से एक नया परिचय जुड़ा कल से मेरे साथ। Miss teen India viewers choice 2022 की मैं विनर हूँ।
अच्छा, यहाँ तक पहुँचने के लिए आपने आपको किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा?
बिल्कुल, मेरा मानना है कि कोई भी सफ़र आसान नहीं होता, हर सफ़र में कठिनाइयाँ होती हैं। तो ये भी काफ़ी चैलेंजिंग था मेरे लिए बिकॉज़ मेरी जो लाइन है वो सोशल वर्कर की लाइन है और अचानक से ग्लैमर में शिफ्ट करना खुद को, अपना वो एटीट्यूड का चेंज, अपना वो बिहेवियर का चेंज बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग था। अ, सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग था जो हमारी ट्रेनिंग होती थी वहाँ पर, छः इंचेस की हील्स में सारा सारा दिन खड़ा होना होता था।
जी जी।
बट कहते हैं कि जितनी मेहनत करोगे उतना अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा, तो उन चैलेंजेस का कहीं ना कहीं बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे मिला।
जी जी। अच्छा, आप दूसरे जो वर्क है लैंगिक समानता वाला वो कर रही थी, फिर ये मन में कैसे आया कि इसमें भी अपना जो योगदान दें?
अ, दरअसल बात क्या है कि मैं बचपन से ही एक ऐसी लड़की रही हूँ जो हर कुछ ट्राई करना चाहती है। मेरा ये मानना कभी से नहीं रहा है कि मैं केवल एक चीज़ में अपने दिमाग को सीमित करके रख दूँ। तो सोशल वर्क तो मेरा चल ही रहा था, साथ ही साथ बीच में मेरा मन किया कि मैं ग्लैमर और मॉडलिंग में भी कुछ ट्राई करूँ। तो एक्चुअली इस कॉन्टेस्ट के बारे में मुझे नहीं पता था, पापा ने मुझे बताया कि मिस टीन इंडिया करके एक कॉन्टेस्ट होता है हर साल, इस बार तुम पार्टिसिपेट करके देखो। तो वही मेरा शिफ्ट हुआ और इस चीज़ को लेकर दुनिया में एग्जाम्पल्स भी हैं। आप प्रियंका चोपड़ा जी को देख लीजिए, वो यूनिसेफ की गुडविल एम्बेसडर भी हैं, समाज सेवक भी हैं, मिस वर्ल्ड भी रह चुकी हैं और साथ ही साथ हॉलीवुड और बॉलीवुड में कई फिल्में भी कर रही हैं। तो ऐसे ही एग्जाम्पल्स देखकर मुझे भी कहीं ना कहीं मोटिवेशन मिलती गई।
तो क्या फिल्म का ऑफर मिला कुछ?
अभी तक तो नहीं मिलेगा तो आप लोगों को पता चलेगा।
जी। अच्छा, आगे और क्या करना है?
आगे मेरा मानना है कि मैं मॉडलिंग और एक्टिंग के साथ साथ जो मेरा समाज सेवा का की जो लाइन है, जो जेंडर इक्वालिटी में मैं जिस पे काम कर रही हूँ, वो कभी पीछे ना छूटे। मैं दोनों चीज़ों को साथ में लेकर बैलेंस कर कर चलूँ। और मतलब एक तीन शब्दों का एक लाइन होता है, डोमिनेट द ग्लोब, दुनिया में सबसे ऊंचा बनना, सबसे बड़ा बनना, तो मेरा सपना तो वही है फ़िलहाल, सबसे बड़ा बनना।
सबसे ऊंचा बनना।
कहते नहीं है कि सूरज की तरह चमकना होता है तो उसकी तरह तपना पड़ता है, तो मेरा मानना वो है कि दुनिया में मुझसे ज़्यादा नाम, मुझसे ज़्यादा सम्मान किसी को भी ना मिला हो, तो मेरा वो ड्रीम है, मैं खुद को वहाँ पर देखती हूँ।
जी। अच्छा, वहाँ पे और क्या बोला गया, कितने नंबर पे आप थी?
मेरा कंटेस्टेंट नंबर 36 था।
जी।
तो जब अनाउंस किया गया कि Miss Teen India viewers choice 2022 is contestant number 36, तो घर के जितने भी लोग वहाँ पर मौजूद थे, एक ऐसा इन्वायरमेंट वहाँ पे क्रिएट हुआ, सब लोग इतनी ज़ोर से चिल्लाए। मैं बैक स्टेज थी, मुझे कुछ पता नहीं कि आगे क्या हो रहा है। जब मैंने अपना नाम सुना तो विश्वास तो नहीं हुआ पहले तो दो मिनट के लिए, फिर जब मैं स्टेज पर आई, मुझे ताज पहनाया गया तुषार कपूर जी के द्वारा, सबके द्वारा, तो काफ़ी खुशी मिली उस टाइम पे।
क्या लगता है फिल्म में अगले साल आएंगी क्या?
फ़िल्म इंडस्ट्री के तरफ से कुछ?
ये मेरे दादाजी एक बात कहते थे, भविष्य के गर्भ में है, तो अभी ये बात भविष्य के गर्भ में, मैं नहीं जानती कि अभी अगले साल मैं क्या करने वाली हूँ। इनफैक्ट हम लोग कोई नहीं जानते कि हमारा अगला मोमेंट क्या होगा और हम क्या करने वाले हैं। मैं जेंडर इक्वलिटी पे काम कर रही हूँ, मुख्यतः महिला सशक्तिकरण पे, और मेरा वही गोल है और उसी चीज़ को लेकर मुझे संयुक्त राष्ट्र फाउंडेशन की तरफ से तीन तीन बार सम्मानित भी किया गया।
जी। जी।
मैं लेखिका भी हूँ, मुझे लिखने का भी शौक़ है। एक पुस्तक मैंने लिखी है, दूसरी मैं भी लिख रही हूँ।
जी। कौन सा पुस्तक है?
मेरी पहली पुस्तक जो है उसका नाम है शीरोज़ ब्रेकिंग स्टीरियोटाइप्स। तो उस बुक के टाइटल का मतलब है कि जिस तरह से हम लड़कों का संबोधन ही से करके हीरो करते हैं, उसी तरह से लड़कियों का संबोधन अगर शी से शीरोज़ किया जाए तो वो ज़्यादा बेटर होगा।
जी जी।
आगे का जो नाम है ब्रेकिंग स्टीरियोटाइप्स, तो इसका ये मतलब हुआ जो हमारी जो ये शीरोज़ हैं ये उन सभी रूढ़िवादियों को, उन सभी धारणाओं को तोड़कर आगे बढ़ रही हैं।
अच्छा, अभी जो आपको नवाजा गया है ये फिल्म इंडस्ट्री की तरफ से, उसमें तो आपको हीरोइन माना जाएगा अभी फिल्म में जब काम मिलेगा तो?
हाँ मिलेगा काम, अगर मिलेगा तो माना जाएगा। अभी वो, अभी तो वो ज़्यादा फोकस पे नहीं है मेरे, अभी ये टाइटल मुझे मिला है।
जी। जी।
अभी तो पहले जेंडर इक्वलिटी वाला काम को मैं ज़्यादा प्रायोरिटी दूंगी, पहले मैं वो काम करूंगी।
जी जी।
और मैं इसी बुक की चर्चा कर रही थी, शीरोज़ ब्रेकिंग स्टीरियोटाइप्स।
जी। अच्छा, इसका सेल अभी होता है कि नहीं होता है?
बिल्कुल, बहुत सेल इसकी हुई है, पिछले साल ही ये पब्लिश हुई थी।
जी। कहाँ कहाँ जाता है अभी? हर जगह उपलब्ध है क्या स्टोर पे?
ये हाँ हाँ, ये अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, किंडल, कोबो जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं सब पे अवेलेबल है।
जी। जी जी। अच्छा अच्छा, ये पीरियड से जो बात होती है, कैसे देखा है उसको?
जी। देखिए, हमारा जो समाज है ये शुरू से ही पीरियड्स को, माहवारी को एक इशू मान के चला है।
जी।
ये कभी भी इस बात को नहीं समझ पाया कि हमारे समाज की जो महिलाएं हैं उनकी क्या आवश्यकता है, उनकी क्या ज़रूरतें हैं।
जी।
उसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं शुरू से काम करती आ रही हूँ कि हमारे समाज में जो भी औरतें हैं उनको जो भी कठिनाइयाँ फेस करनी पड़ रही हैं वो ना करनी पड़े।
जी।
अभी वर्ल्ड मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे था 28 मई को, जिसमें मैंने अपने आँखों के ऊपर एक सैनिटरी पैड डालकर एक तस्वीर डाली थी सोशल मीडिया में और न्यूज़पेपर्स में।
जी।
उस तस्वीर से मेरा यही अर्थ था कि ये जो गलत धारणाएं हैं, ये जो आंखों पर अंधकार की पट्टी है, इस पट्टी को जब तक हमारा समाज नहीं हटाएगा तब तक औरतें ऐसे ही घुट घुट के जीती रहेंगी।
जी।
और औरतों से भी मेरा यही संदेश है कि जब तक आप खुद के लिए खुद की लड़ाई नहीं लड़ेंगी, आपके लिए कोई नहीं आ रहा आपकी रक्षा करने के लिए।
अच्छा, महिला के लिए तो महिला आयोग है, लेकिन पुरुष के लिए कोई आयोग तो नहीं नहीं है।
देखिए, बात क्या है ना कि बात यहाँ पर जेंडर इक्वलिटी की होती है तो पुरुष हमेशा सोचते हैं कि महिलाओं को इतना अधिक प्रेफरेंस क्यों मिल रहा है।
जी जी।
तो अभी हमें महिलाओं को समान अधिकार दिलाने हैं, इसीलिए महिलाओं को लेकर ज़्यादा आयोग बन रहे हैं, ज़्यादा स्कीम सरकार के द्वारा लाई जा रही है ताकि वो भी पुरुषों से कंधा से कंधा मिलाकर चल सकें।
जी।
एक बार जब लैंगिक समानता आ जाएगी तो अपने आप दोनों के लिए जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो बराबर कर दी जाएंगी।
जी जी। कौन सा बुक आने वाला है आपका आगे?
अगली जो किताब आने वाली है उसका नाम है लाल धब्बा, जो मैं पीरियड्स पे ही लिख रही हूँ, वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में प्रकाशित होगी।
देख सकते हैं ये बिहार की muzaffarpur ki beti है, यहाँ पे इनके पिताजी हैं। कैसा लग रहा है आपकी बेटी के बारे में सुन के?
जी नमस्कार। बहुत बहुत खुशी का माहौल है और हमारे लिए क्या, पूरे बिहार के लिए, क्योंकि बिहार में 25 साल से इस ये प्रतियोगिता हो रही है और पहला ताज बिहार को मिला है, वो भी जनता के वोटों के माध्यम से।
जी। जी। जी।
इसको और बड़ी जीत मानिए। जो जजेज करते हैं तो मान लिया पाँच सात जज दस जज हैं कहीं पे, इस जीत को इसलिए भारी समझा जाता है कि आम जनता ने इसको पूरे देश दुनिया से वोट किया है और अपने देश से ही नहीं, जो विदेशों में भी इसके, चूँकि ये यूनाइटेड नेशन फाउंडेशन की एक्टिविस्ट है, इसलिए पूरी दुनिया से इसको समर्थन मिला और इतना वोट मिला कि समझा जाए कि एमपी एमएलए इलेक्शन भी फेल हो गया और इस कारण ये बेबाक जीत गई इसमें।
जी। जी जी। जी। जी जी। अच्छा, वहाँ पे मनोज तिवारी जी भी उपस्थित थे, क्या बोला गया उनको, उनके तरफ से?
जी, माननीय सांसद मनोज तिवारी जी थे। अरे वो तो, वो तो बोले जिया हो बिहार के लाला बोले।
हाँ। अच्छा, देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे लोग भी बैठे हुए हैं। क्या नाम हुआ सर आपका?
विजय कुमार।
अच्छा, किस तरह से देख रहे हैं आपके muzaffarpur ki beti जो है नाम कर रही है पूरी बिहार में?
बहुत अच्छा बहुत अच्छा लग रहा है।
जी, क्या लगते हैं आप इनके?
हम इसके फूफा लगते हैं।
अच्छा, बधाई देने आए हुए हैं।
हाँ बधाई देने आए हुए हैं।
देख सकते हैं तमाम महिलाएं भी उपस्थित है यहाँ पे। आप क्या लगती हैं?
हम इनकी फुआ हैं। बहुत
कैसा लग रहा है आपकी जो बेटी है वो इतना नाम कर रही है?
ये बहुत खुशी की बात है जो
क्या कहना चाहेंगे, ऐसे ही आपकी बेटी भी नाम करे?
हाँ तो बेटी है ना <laughs> भतीजी भी तो बेटी है नाम की है बहुत और आगे बढ़ेगी।
और भी बहुत सारे यहाँ पे महिलाएं उपस्थित हैं, क्या लगती हैं आप?
हम नानी हैं उनका जाह्नवी की।
अच्छा अच्छा, जाह्नवी नानी है।
हाँ।
कैसा महसूस कर रही हैं अभी?
बहुत खुशी की माहौल है, बहुत खुशी मिलती है।
जी।
वो तो शुरू से हैट्रिक मार रही है, हम तो कहवे किए हैट्रिक मारेगी मेरी नतनी।
अच्छा अच्छा, नाती।
नाती भी। हाँ दोनों आगे जा रहे हैं।
और यहाँ पे देखिए इनकी माँ है, सबसे ज़्यादा भूमिका जो होती है वो एक माँ की होती है। कैसा लग रहा है आपको?
नमस्ते। बहुत खुशी की बात है हमारे लिए कि ये तो मेरी बेटी तो है ही नहीं, ये पूरी दुनिया की बेटी है, भारत की बेटी है, बिहार muzaffarpur ki beti है और ये ताज लाई है, ये सबों के लिए बहुत खुशी का पल है।
देख सकते हैं आप लोग वीडियो देखते रहिए और शेयर करते रहिए। फिर अगले वीडियो मिलते हैं। धन्यवाद।